मर्ती बनके तैयार हो गई है मैं तोड़ के आपको दिखाती हूँ हलो दोस्तों मैं आपको आज इमर्ती बनाना दिखाने जा रही हूँ उसके लिए उप्योगत सामगरी है करीब 200 ग्राम चीनी बेकिंग पाउडर कलर यह दाल है उरत की डाल धुली हुई करीब 200 ग्राम है इ ग्राम है उसको छानके कम करके इसको पीक लोगी एक दम महीं कॉटंफला और यह है कुलाप्चे देखिए करीब 500 ग्राम चीनी है अब इसमें मैं करीब एक कप पानी डाल लोगी और चीनी को पका लोगी नो चीनी को उतनल ही मिकाना है जितना कि चीनी गाणा होने तक पकान अच्छी तरह चीनी गल गई है और इसमें मैंने इलाइची ऐसे ही साबूत इलाइची खोल के थोड़ा डाल दिया है फ्लेवर के लिए और क्योंकि मैं गुलाब जल भी डालूंगी तो अब इसमें नीबू थोड़ा से डालेंगे जिससे की चीनी क्रिस्टलाइज ना हो जाता है इसमें डालने से इसमें गुलाब जल मैं एक दूबून डाल दोंगी चाशनी को थोड़ा ठंडा करने के लिए रख दोंगी साइड में और तब तक मैं प्रेपेर कर लोंगी अपने इमर्ती के गोल को देखिए को अच्छे से महीन पिस गया है ज्यादा पानी नही करिए द्ली सटी से थोड़ा क्राम चाह शाथी सीश्ना edcómo जल दूस जादा नहीं है होगा मेई किमेख्षटा अ की जादा नहीं नहीं है हुँआ है यगा ताल डाल रही इंगर आपको कलर ना डालना हूं तो बिना कलने की भी विराल के दालते हैं तो मैं कलर डाल निएँ ह मैंने इसको बहुत अच्छे से जब तक नहीं तो यह नरब नहीं होगा, और फूले का भी तो इसको जख करने के लिए पानी में डाल के देखिए देखिए पानी के ऊपर तक आगया है तेर रहा है इसका मतलब अच्छे से फत गया है अब देखिये मैं I doudh ke package से बना रही हूँ और सब के घर में यह सब चीजह नहीं मिलती है तो आप जलेः बाले उससे भी बना सकते है जो सुस ब्रॉस वाली मिलती है, बोटल, उससे बना सकते हैं, तो मैं इसी से बना रही हूँ, देखिए मैंने इसकी कुपी जैसी बना लिये है, जैसे महनी की कौन बनाते हैं, वैसा ही इसकेंद सब भर लिया है, मसाला, और अब इसको तोड़ा सा चोटा समय होल कर रही हूँ, बाद म तेल गरम हो गया है बहुत ज़ादा गरम नहीं करना है तेल को हलका गरम करना है और बड़ी सावधानी से एक क्रीम जैसा बनाना है और उसके उपर बनाना है और फिर जलेबियों जैसे उसकी गोठ देना है लेखिये अगर आपके पास बड़ी कड़ाई हो तो आप तीन-चार एक साथ बना सकते हैं जब छोटी कड़ाई हो तो दो-तीन ही बनेंगे आप एक साथ नहीं बन पाएंगे देखियो इसको हलकी आज पर ही फ्राई करना है कि मैंने इसके बहुत ज़्यादा तेल डाला है क्योंकि बॉइश ज़ुझा पएंगे तो प्रॉबल्म हो लिए वह ज़्यादा तेल ली डाला है करीब एक इंच के अंदर ही तेल डाला है, तो तेल को उसके उपर से डालने से अच्छा फ्राई होगा. जब इमर्तिया करारी हो जाएंगी, तो इसको निकाल के हम लोग चाशनी में डाल देगे. देखिए, फ्राई हो गया है, अब मैं इन तीनो जबियों को निकाल लोगी, तेल अच्छे से जार लोगी, करिए पांस मिनट मैंने सीमाच पर फ्राई किया है, पलटके दोनों तरफ सीमाच पर फ्राई किया, अब इसको मैं चीनी की राय चाशनी में डाल दो, थोड़ी देर इसको रखेंगे, दो-तीन मिनट, उसके बाद इसको निकाले, मर्ती बनके तयार हो गई है, मैं तोड़ के आपको दिखाती हूँ, देखिए, अंदर से पुरा रस-रस हो गया है, पुरा और किती क्रंची है, तो आप सब बनाईए, प्लीस सब्सक्राइब किजिए मेरा चैन आपस्बनाइब किती है, प्लीस सब्सक्लाइब किती है, जैंपकर चैनले किती है, मैं बनाईए, प्लीस सब्सक्राइब के विरे दिखके लगते हैं, जैंपकर छीन